नमस्कार दोस्तों, health tec चैनल पे आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम आपको lomox 250 mg capsule के बारे में जानकारी देंगे। इस कैप्सूल का इस्तेमाल किन किन समस्याओं में किया जाता है, इसको कैसे इस्तेमाल करना है, इसके डोज के बारे में, इसके side effect, market price, content, इन सब के बारे में पूरी जानकारी देंगे। तो फ्रेंड्स, कृपया वीडियो को पूरी देखें ताकि आपको इसके बारे में अच्छी तरह से जानकारी मिल सके। तो फ्रेंड्स, lomox 250 mg capsule जिसके मार्केट प्राइस की बात करें तो इसकी मार्केट प्राइस चौबीस रुपये है और दस कैप्सूल एक स्ट्रिप में आता है। तो फ्रेंड्स, चौबीस रुपये में दस कैप्सूल मिल जाता है। और इसके कंपनी की बात करें तो इसको ग्लोबेक्स हेल्थ केयर के द्वारा इसकी मार्केटिंग होती है। और फ्रेंड्स, इसके कंटेंट की बात करें तो इसमें एमॉक्सिसिलिन होता है जो कि ढाई सौ एम जी प्रत्येक कैप्सूल में होता है। तो फ्रेंड्स, आइए जानते हैं इस कैप्सूल का इस्तेमाल किन किन समस्याओं में होता है। तो यह एक प्रकार का एंटीबायोटिक है जो कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करता है। तो फ्रेंड्स, बैक्टीरियल इन्फेक्शन से जो जो भी समस्याएं होती हैं उसको ठीक करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कि निमोनिया, टांसिल, गले में इन्फेक्शन या मुंह में इन्फेक्शन, बुखार, आरटीआई यानी कि रिस्पायरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन। इसके अलावा फ्रेंड्स, यूटीआई यानी कि यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन में भी ये बहुत ही अच्छा काम करता है, जैसे कि पेशाब में जलन या पेशाब नली में इन्फेक्शन, बार बार पेशाब होना या पेशाब के साथ खून आना, इन सब समस्याओं को भी ठीक करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा स्किन इन्फेक्शन में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कि शरीर में खुजली होना, लाल दाने या लाल चकत्ते निकलना, इन सबको ठीक करने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा फ्रेंड्स, किसी भी प्रकार का चोट जिसमें ब्लीडिंग हो रही हो उसको ठीक करने के लिए या फोड़ा फुंसी, इन सबको ठीक करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। किसी भी प्रकार के ऑपरेशन होने के बाद जो घाव हो जाते हैं उसको भी ठीक करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही अच्छा एंटीबायोटिक है जो कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करता है। यह बैक्टीरिया के सेल वाल को नष्ट कर देता है जिससे कि बैक्टीरिया मर जाते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स, कान या आँख में इन्फेक्शन, इन सबको भी ठीक करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो फ्रेंड्स, बात कर लेते हैं इसके डोज के बारे में। तो एक एडल्ट व्यक्ति इस कैप्सूल को दिन में दो से तीन बार ले सकते हैं खाना खाने के बाद। इसका मैक्सिमम डोज एक दिन में पंद्रह सौ एम जी ले सकते हैं एक एडल्ट व्यक्ति। तो फ्रेंड्स, एज, वेट और समस्या के हिसाब से डोज अलग अलग हो सकता है, तो इसको लेने से पहले अपने डॉक्टर से परामर्श ज़रूर ले लें और डोज के बारे में अच्छी तरह से जानकारी ले लें, उसके बाद इसका इस्तेमाल करें। और फ्रेंड्स, बात कर लेते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो वैसे तो इसके साइड इफ़ेक्ट बहुत ही कम होते हैं, लेकिन जिनको इसमें मौजूद कंटेंट से एलर्जी है उन्हें कुछ समस्याएं हो सकती हैं, जैसे कि शरीर में खुजली होना, लाल दाने निकलना, लाल चकत्ते होना, ये सब समस्याएं हो सकती हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स, सर दर्द या पेट में दर्द, पेट में गैस की समस्या, जी मचलाना, उल्टी, दस्त, ये सब इसके साइड इफ़ेक्ट हैं जो कि किसी किसी को हो सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की जानकारी lomox 250 mg capsule के बारे में। आशा करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, साथ में बेल आइकन को भी दबा लें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और दवाओं के बारे में जानकारी मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ।